हेलो फ्रेंड, मैं S N Prajapati SMV Knowledge Point के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर circle से रिलेटेड दो क्वेश्चन है और दोनों क्वेश्चन में circle का रेडियस यानी त्रिज्या पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड, यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है कि the lines three x minus four y plus four equal to zero and six x minus eight y minus seven equal to zero are tangents to the circle, then its radius is. आपको बताना है कि circle का रेडियस क्या है जबकि ये दोनों लाइन circle पर टेंजेंट है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर जरा देखेंगे सॉल्यूशन ऑफ फर्स्ट क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन में देखेंगे गिवन है क्या क्या दिया हुआ है। देखेंगे इक्वेशन ऑफ लाइंस, लाइंस दिया हुआ है। जो पहला लाइन है वह है three x minus four y plus four equal to zero दिया हुआ है। यह इक्वेशन फर्स्ट हो गया। अब इसके बाद इक्वेशन टू, सेकंड जो लाइन है दिया हुआ है वह है six x minus eight y और minus seven equal to zero, यह सेकंड लाइन है। तो फिर यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि यह सिक्स एक्स है, एट वाई है, यहाँ पर थ्री एक्स है, फोर वाई है। तो यहाँ पर अगर हम लोग टू से डिवाइड कर दें दोनों साइड में, देखेंगे इस तरह से three x minus four y minus seven by two equal to zero, इसको बना लिया टू डैश। अब फ्रेंड यहाँ पर अब हम देखते हैं कि इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन टू, इन दोनों से जो रिप्रेजेंटेड लाइंस हैं वे एक दूसरे के पैरेलल हैं। पैरेलल लाइन कैसे पता चलेगा, देखेंगे इनके कोफिशिएंट इक्वल होते हैं। एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पर इक्वल है, वाई का कोफिशिएंट यहाँ पर इक्वल है, कांस्टेंट अलग अलग है। तो फ्रेंड यहाँ पर ये दोनों जो टेंजेंट है ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब पूछ रहा है रेडियस, तो फिगर कुछ ऐसे भी आप समझ सकते हैं, जैसे कि मान लिया कि यह एक circle है, यहाँ पर एक टेंजेंट ऐसे चला गया और दूसरा टेंजेंट ऐसे चला गया। मान लिया यह पहला टेंजेंट और यह दूसरा इक्वेशन टू डैश से रिलेटेड। अब कह रहा है कि इसका रेडियस कितना होगा, इस circle का रेडियस कितना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पर एक ट्रिक है कि इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच का हम डिस्टेंस निकाल लें, इन दोनों समांतर रेखाओं के बीच की दूरी निकाल लें और फिर उस डिस्टेंस का क्या कर लेंगे, आधा कर लेंगे, हाफ कर लेंगे, तो इनके बीच का रेडियस मालूम हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर जरा देखें, इन समांतर रेखाओं के बीच की दूरी का एक फार्मूला होता है। तो यहाँ पर देखेंगे distance between Distance between parallel line, parallel lines 1 and 2 dash. तो देखेंगे d इक्वल टू हो जाएगा जो डिस्टेंस है इनके, इनके बीच की दूरी, तो फार्मूला होता है C one minus C two upon under root A square plus B square. यहाँ पर फ्रेंड क्या होता है कि देखेंगे जो कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट जो है वो सी वन और सी टू है, ए और बी क्या है, एक्स और वाई के कोफिशिएंट हैं, जबकि दोनों के जब कोफिशिएंट एक समान हो तो यहाँ पर ए की वैल्यू 3 है और बी की वैल्यू 4 है, माइनस फोर कह सकते हैं, सी वन की वैल्यू 4 है और सी टू की value minus seven by two. तो यहाँ पर रख देंगे तो देखेंगे इस तरह से ये आ जाएगा। तो यहाँ पर रखेंगे तो 4 और सी टू की वैल्यू है minus seven by two mod में upon under root, under root में जरा देखेंगे यहाँ पर A square plus B square, तो ए स्क्वायर की जगह 3 का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर की जगह 4 का स्क्वायर। तो फ्रेंड यहाँ से जब हम लोग सॉल्व करेंगे इसको तो देखेंगे d इक्वल टू मॉड में ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगा देखेंगे इस तरह से 4 प्लस सेवन बाई टू मॉड में अपान नीचे से कितना हो जाएगा, तीन तरीक का नौ और चार चौका सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर रूट लेंगे, वर्गमूल लेंगे तो 5 आ जाएगा। तो इस तरह से डी आ जाएगा चार दूना आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह बटा दो। तो यहाँ पर जरा देखेंगे पंद्रह बटा दो और इंटू पाँच, तो पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह, इसको काट देंगे तो यहाँ पर यह हो जाएगा तीन बटा दो। तो फ्रेंड ये डी आया तीन बटा दो, तो डी क्या है, समांतर रेखाओं के बीच की दूरी, पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी। हमको क्या चाहिए, रेडियस चाहिए, तो रेडियस क्या हो जाएगा इसका half. Therefore radius of circle, therefore radius equal to D by two means three by two और अपान टू। इसमें क्या कर लेंगे, 2 से फिर डिवाइड कर लेंगे तो इस तरह से आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो फ्रेंड यहाँ पर जो रेडियस होगा वह थ्री बाई फोर यानी ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। यहाँ पर दो पैरेलल लाइंस थे, दोनों को दोनों टेंजेंट थे, उनके बीच की सबसे पहले आप दूरी निकालिए, दूरी का आधा कर लेंगे, क्या आ जाएगा, रेडियस आ जाएगा। अब फ्रेंड आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 2 में जो कह रहा है कि the radius of the circle, the radius of the circle passing through the point six two, six two से पास करने वाले Circle का रेडियस ज्ञात करना है। Two of whose diameters are x plus y equal to six and x plus two y equal to four, यानी इस circle के दो डायामीटर दिए हुए हैं। यहाँ पर जरा देखेंगे सॉल्यूशन ऑफ क्वेश्चन टू, तो यहाँ पर देखेंगे given diameter, given diameters, diameters means होता है व्यास, यानी यहाँ पर वृत्त के दो व्यास दिए हुए हैं। तो पहला जो डायामीटर है वह x plus y equal to six, इसको बनाएंगे इक्वेशन फर्स्ट, और जो दूसरा डायामीटर है x plus two y equal to four, इसको बनाएंगे इक्वेशन टू। और फ्रेंड इन दोनों को जब सॉल्व कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, जैसे देखेंगे ये, ये circle है ऐसे, और यहाँ पर इसके दो डायामीटर हैं, तो मान लिया कि एक डायामीटर यह है और एक डायामीटर यह है, तो इन दोनों का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा वही क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। और कह रहा है कि ये circle किस पॉइंट से होकर जा रहा है, किसी एक पॉइंट से होकर जा रहा है। मान लिया कि ये पॉइंट हम लोग भी यहाँ पर ले लेते हैं, और पॉइंट क्या लिया हुआ है, कह रहा है कि सिक्स टू। तो अब हम करेंगे क्या, सबसे पहले यहाँ से सेंटर ज्ञात कर लेंगे और सेंटर को, सेंटर को इस पॉइंट पी से मिला देंगे तो यही क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा, आर का मान हो जाएगा। तो फ्रेंड सबसे पहले हम इन डायामीटर को सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड इसको जब सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, क्या इक्वेशन वन में से टू को माइनस कर लें, तो equation one minus equation two minus कर लीजिए। तो देखेंगे यहाँ पर आएगा, जब माइनस करेंगे तो यहाँ पर आएगा माइनस वाई और इक्वल टू यहाँ पर कितना आएगा two, means y equal to minus two आ गया। वाई के वैल्यू रख दें तो by equation one, equation one में y इक्वल टू टू रख देंगे, माइनस टू रख देना है। तो यहाँ पर देखेंगे x minus two equal to six means x equal to eight आ जाएगा। और इस तरह से सेंटर, देयरफॉर सेंटर, तो सेंटर क्या हो जाएगा, एक्स वाई की यही वैल्यू रख देंगे एट माइनस टू, यानी सेंटर क्या होगा, इन दोनों डायमीटर का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, दोनों व्यासों का कटान बिंदु। तो ये सेंटर आ गया, सेंटर ओ आ गया, यह सेंटर ओ आ गया। और फ्रेंड यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर एक पॉइंट दिया हुआ है, तो देखेंगे यहाँ पर जो पॉइंट दिया हुआ है, पॉइंट है सिक्स टू, ये पॉइंट पी दिया हुआ है। अब रेडियस क्या हो जाएगा, ओ पी, यानी दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी। तो therefore radius, therefore radius O P O P equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट, फार्मूला लगेगा दो बिंदुओं के बीच की दूरी का, x one minus x two whole square plus y one minus y two whole square. Friend यहाँ पर formula x two minus x one भी हो सकता है और y two minus y one भी, चूँकि यहाँ पर होल स्क्वायर इसलिए कोई अंतर पड़ने वाला नहीं है। इसी फार्मूले में वैल्यू को रख देंगे। तो एट माइनस सिक्स का होल स्क्वायर और प्लस देखिए माइनस टू, और यहाँ पर इसको भी कर लेंगे तो ये भी हो जाएगा माइनस टू का होल स्क्वायर। तो इस तरह से ओ पी इक्वल टू हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पर, यहाँ पर जब इसको माइनस कर लेंगे तो यहाँ पर आएगा टू का स्क्वायर और फ्रेंड यहाँ पर कितना आएगा दो दो चार, यानी माइनस फोर का स्क्वायर। और इस तरह से जब इसको सॉल्व करेंगे तो टू का स्क्वायर फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। और फ्रेंड यहाँ पर हो जाएगा under root twenty, under root twenty को लिख सकते हैं टू रूट फाइव, दो दूना चार पच्चीस बीस, टू रूट फाइव। तो इस तरह से फ्रेंड जो रेडियस आ गया ओ पी, यह आ गया टू रूट फाइव। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन भी करेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड ये क्वेश्चन भी आप इस तरह से लगा सकते हैं। और फ्रेंड अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको BHU BSc entrance से संबंधित बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।